Hello everyone, welcome back to Vinod Learning Hub. So हमारा आज का टॉपिक है MSc botany entrance test 2020, जो कि टेंथ अगस्त 2021 को हेल्ड किया गया है। सो, इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे और हर एक क्वेश्चन के पीछे हम कंसेप्ट जानेंगे ताकि आप श्योर शॉर्ट हो जाए कि यस, इस क्वेश्चन का आंसर मैं बिल्कुल सही बता रहा हूँ। इसमें हम हंड्रेड क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे और डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सो, आपका क्वेश्चन नंबर वन है, the virus infecting bacteria are known as, कि ऐसे वायरसेस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं। देखो यहाँ पे ऑप्शन सी दिख रहा है आपको, bacteriophages. Bacterio means bacteria, phages means virus. It means those virus which infect bacteria is known as bacteriophages. So option C is the correct option. Next है, protein coat of a virus enclosing nucleic acid is called. Protein coat of a virus जो एनक्लोज करता है न्यूक्लिक एसिड को उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं कैप्सिड। स्टूडेंट्स, मैंने पहले ही आपको बताया था कि जो भी अपकमिंग एग्जाम हो, चाहे वो एंट्रेंस का हो, चाहे C S I R NET हो, चाहे गेट हो, चाहे एच पी सेट हो, उसमें वायरस से तीन चार क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और मैंने ऑलरेडी जो है वो वायरस पे वीडियो बना दी थी, जिन्होंने वो वीडियो देख ली होगी वहाँ से इस वीडियो में कम से कम आपको या इस एंट्रेंस में आपको पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन। सो उनका तो बेनिफिट रहा होगा। और जिन्होंने नहीं देखी है वो प्लीज़ अभी भी देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में चेक करिए आप, वहाँ पे वायरस के नाम से आपको या कोविड नाइन्टीन के नाम से आपको वीडियोज़ मिलेगी। फर्दर जब आप कोई भी एग्जाम दोगे तो वहाँ भी वो काम आएगा। So without wasting time question number third देखते हैं। Bacteria having flagella uniformly distributed all over the body are termed as, ये भी मैंने आपको पढ़ाया है। देखो पहला आपका atrichous, monotrichous, lophotrichous, peritrichous. Peri means peripheral यानी सराउंडिंग, ट्राइकस मीन्स फ्लैजिला, कि ऐसे फ्लैजिला जो बैक्टीरिया के बिल्कुल ऐसे सराउंड में हो, चारों तरफ हो, ये होता है पेरीट्राइकस। जैसे इन्होंने बात की है मोनोट्राइकस, तो सिंगल आपका फ्लैजिला है ना। लोफोट्राइकस का मतलब होता है कि एक गुच्छा एंटीरियर में हो और एक गुच्छा जो है वो पोस्टीरियर एंड में हो फ्लैजिला का, उनको बोलते हैं लोफोट्राइकस। एट्राइकस मतलब जिसमें कोई फ्लैजिला ही ना हो, है ना। नेक्स्ट है आपका the causal organism of crown gall of apple. जहाँ भी आपका क्राउन गॉल की डिजीज आई, चाहे वो रेड रॉट शुगर केन में हो चाहे किसी में हो, क्राउन गॉल डिजीज करता है आपका एग्रोबैक्टीरिया ट्यूमिफेशियंस। इसका मैंने डिटेल मैकेनिज्म जो है अपने यूट्यूब चैनल में डाल दिया है, तो आप एक बार विजिट कर सकते हो।
सो नेक्स्ट है आपका विच ऑफ द फॉलोइंग, देखो ये भी कोरोना वायरस से क्वेश्चन आया हुआ है, which of the following corona virus has caused many death, many death around the, uh, world. कौन सा कोरोना वायरस है? वो है SARS CoV two. SARS family है जिससे जो है वो आपका कोविड आया है, कोविड नाइन्टीन आया है, वो सार्स फैमिली से ही आया हुआ है, है ना। नेक्स्ट है which of the following is a parasitic algae. अब आपको पैरासिटिक का पता है कि पैरासिटिक क्या होता है ना। सो, मतलब जो कि दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट होते हैं अपने फूड के लिए। सो, वो है आपका सिफेलियोरस, विरसेंस। डायरेक्ट क्वेश्चन था ये और आई थिंक मैंने कवर कराया या नहीं कराया मुझे याद नहीं है, बट मैं जहाँ ऑफलाइन पढ़ा रहा था मैंने वहाँ पे ये जितने यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें से कम से कम यहाँ पे eighty two eighty three question जो मेरे कराए हुए आए हैं, बट जहाँ मैं ऑफलाइन टीचिंग करा रहा था वहाँ पे वहाँ की बात कर रहा हूँ मैं। So who discover the heterothallism in fungi. देखो hetero means different, thallism means thallus. Thallus क्या होता है आपको? अनडिफ्रेंशिएटेड पार्ट ऑफ फंगस, है ना। तो किसने डिस्कवर किया आपका हिटरोथैलिज्म ऑफ फंजाई? वो किया आपके ऑप्शन नंबर ए ब्लैकसेली ने 1904 में, है ना। नेक्स्ट है आपका conidiophores united along greater part of their length to form the asexual fruiting body known as a very direct question. बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है कि भाई कॉनिडियोफोर्स है वो उसकी फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है, पता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू होता है, उसकी फ्रूटिंग बॉडी जो है स्टूडेंट्स वो है cnidium. Option B is the absolutely correct, cnidium. Next है आपका brown rust of wheat, very simple question. Brown rust of wheat कौन कॉज करता है? तो वो है आपका पक्सिनिया ग्रामिनिस ट्राइटिकी, है ना। ये व्हीट में जो है वो ब्राउन ब्राउन टाइप के रस्ट यानी हम बोल सकते हैं कि, आ, गुच्छे टाइप क्रिएट करता है, क्लस्टर में फॉर्म में डिजीज कॉज करता है, क्लस्टर के फॉर्म में, गुच्छे के फॉर्म में, है ना। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Cladonia rangifera is commonly known as. देखो क्लेडोनिया जो रेंगिफेरा है ये एक आपका, अब मैं बोल सकता हूँ कि मॉस है, जिसको पता होगा कि ये मॉस है या लाइकन्स है। एक्चुअली जो क्लेडोनिया रेंगिफेरा है ये एक लाइकन्स है, जिसको ये पता होगा कि लाइकन्स है तो उसने ज़रूर जो है ऑप्शन डी को क्लिक किया होगा, दैट इज रेनिडियर मॉस, और this is the absolutely answer, absolutely correct answer जो इसका वो डी है, रेनिडियर मॉस। नेक्स्ट है आपका the mechanism of spore dispersal involving hygros, hygroscopic elaters is exhibited by, ये भी मैंने जो है आपके, आ, आपके क्या जहाँ मैंने ऑफलाइन पढ़ाया था वहाँ पे जो दो बार मॉक टेस्ट में ये क्वेश्चन डाला था, तो इसका आंसर है लिवर वर्ट्स। लिवर वर्ट्स इसमें ऑप्शन है, यस बिल्कुल है, ऑप्शन सी देखो आप, Marchantia is also known as liverworts ना।
सो नेक्स्ट है आपका very simple question, development of the gametophyte. इसको आपने समझना है from a cell of the sporophyte without the intervention of a spore, जिसमें स्पोर्स का कोई भी इंटरवेंशन नहीं है उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, एपोस्पोरी। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ने जो है वो पार्थिनोजेनेसिस भी किया होगा, बट इसमें जो है वो स्पोर्स का इंटरवेंशन होता है। इसने पूछा हुआ without the intervention of spore, तो that is the apospory is correct answer. Next है आपका the most primitive type of protostele in which central core of xylem is surrounded by a layer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वो आपका हैप्लोस्टील। हैप्लोस्टील में क्या होता है, जैसे मानो आपका ये बाहर से एपिडर्मिस है, है ना, एंडोडर्मिस है, फिर कॉर्टेक्स आएगा, जो भी आएगा, फिर अंदर इस तरह से जाइलम होगा, है ना, और जाइलम को सराउंड करेगा एक फ्लोएम की लेयर, उसको बोलते हैं हैप्लोस्टील। और वही क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है, यहाँ पे क्या पूछा हुआ है कि प्रिमिटिव प्रोटोस्टील का नाम बताओ जिसमें जो जाइलम है वो सराउंड होता है फ्लोएम से, है ना, तो वो होता है आपका हैप्लोस्टील। नेक्स्ट है आपका the telomere theory is based on work of Zimmermann. Option D is the correct, Zimmermann. Then आपका sensor mechanism of spore dispersal is associated with, क्या इसका पॉलीट्राइकम है, क्या राइनिया है, क्या एंथोसिरस या फ्यूनेरिया है? इसका students Polytrichum is correct answer. Next है आपका if a sporangium is derived from inner daughter cell the development is called a eusporangiate. Very simple questions. In gymnosperms vessels are absent in xylem except those belonging to the order. देखो ये क्वेश्चंस मैंने बहुत बार बताया हुआ है और ये तो शायद मैंने इस पे तो वीडियो यूट्यूब चैनल पे भी बनाई हुई है मैंने, आ, प्लांट पे, जिसमें फ्लोएम ट्रांसलोकेशन मैंने बताया था, और उससे भी तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन इसमें से ये भी है, है ना, कि जिम्नोस्पर्म में, आ, वेसल्स, आ, एब्सेंट होती है इन जाइलम एक्सेप्ट, कौन सा एक्सेप्शन है, वो आपका निटेल्स, जो ऑप्शन सी है वो इसका करेक्ट आंसर है। In gymnosperms pollination occurs exclusively by किसके थ्रू, विंड के through. Option A is the correct. The interaction of living organism amongst themselves and with their physical environment is referred as ecosystem. Simple question है, आपको इकोसिस्टम से आप क्या समझते हैं, है ना। इकोसिस्टम क्या होता है आपको पता है कि इकोसिस्टम क्या होता है, स्टडी ऑफ एनवायरनमेंट जो कि रिलेट करता है लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ, है ना। इकोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ इकोसिस्टम, और इकोसिस्टम क्या होता है कि interaction between the living organisms और their physical environment is known as ecosystem. ये तो डेफिनेशन पे क्वेश्चन पूछा गया है, ये तो आपने पढ़ा ही होगा और सही भी किया होगा। The timing of seasonal activity of a plant in relation to change in environment condition is called as a phenology. Direct question है, logy means study, pheno means timing.
The water which remains easily available to the plant, readily या easily available, readily easily एक ही मतलब है, available to the plants in soil is called as a capillary water. मैंने बहुत बार जो है, बहुत बार क्या एक ही बार वीडियो बनाई है यूट्यूब में असेंट ऑफ सैप के मैकेनिज्म के नाम से, आप सर्च कर लेना। और मैंने उसमें चिल्ला चिल्ला के बताया था कि चाहे आपका कोई भी, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो और रिसेंट आने वाला आपका एमएससी एंट्रेंस का, तो उसमें जो है इससे क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा, चाहे जो मर्जी हो। और वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कैपिलरी वाटर, है ना। तो आप इसको जानने के लिए प्लीज़ वीडियो को देखिएगा और आपको कंसेप्ट जो है बड़े अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपके क्वेश्चन यहीं तक सीमित हो गए। अभी आप एच पी सेट की तैयारी करोगे तो आप वहाँ भी ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, नेट की तैयारी करोगे वहाँ भी आपको ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सो अगर कोई स्टूडेंट जो है एच पी सेट या नेट की प्रिपरेशन के लिए, अ, इच्छुक हो, ऑनलाइन प्रिपरेशन, मैं नेट की गारंटी नहीं दे सकता, बस एच पी सेट की मैं गारंटी दे सकता हूँ। स्पेशली मैं एच पी सेट की कोचिंग कराने जा रहा हूँ, वो भी ऑनलाइन, और ओनली थ्री मंथ का कोर्स होगा आपका जो है वो पूरा सेशन होगा, वो थ्री मंथ का क्रैश कोर्स। और थ्री मंथ में मैं आपको जो है पूरा एच पी सेट का जितना भी सिलेबस है वो कवर करा दूंगा विद मॉक टेस्ट, और वीकली जो आपके टेस्ट लूँगा मैं। तो उससे आपको जो है वो अगर आप हंड्रेड परसेंट, अ, स्टडी करोगे, कंसनट्रेटेड स्टडी करोगे, तो आई गारंटीड कि आप एच पी सेट जो है वो आराम से क्रैक कर दोगे, है ना। नेक्स्ट है आपका the plants which evade dry condition are known as ephemerals. ये तो कोई सोचने की बात है ही नहीं इसमें तो ज़्यादातर, है ना। नेक्स्ट है आपका the zone where two और मोर डिफरेंट, पूरा इकोलॉजी से क्वेश्चन पूछा गया है और डायरेक्ट पूछा गया है कि अगर दो जोन हो उसके बीच अगर दो आपकी स्पीशीज मिल जाए तो उस जोन को क्या बोलते हैं हम। उस जोन को हम ट्रांजिशनल जोन बोलते हैं, उस जोन को हम इकोटोन भी बोलते हैं। इकोटोन भी ऐसा जोन है जो कि दो, आ, बोलते हैं हम कि स्पीशीज के बीच का जोन है, है ना। तो इसका ऑप्शन जो सी है, both A and B. The amount of nutrients such as nitrogen, phosphorus और calcium present in the soil at any given time is called as standing state. बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है ये standing state. The idea of ecology pyramid, ecological pyramid was advance, advance by the, देखो ये भी आपका जो है वो कैसा है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है कि ecological pyramid was advance by the, option D is correct, C E Elton. A taxon whose distribution is confined to a given area is said to be a एंडेमिक, है ना, कि ये टैक्सोन कि जिसका डिस्ट्रीब्यूशन इज कन्फाइंड हो एक एरिया में, भाई कि आप इसी एरिया में ग्रो कर सकते हो, उसको बोलते हैं हम एंडेमिक। सेकंड होता है इससे मिलता जुलता एक्सटिंक्ट, एक्सटिंक्ट या एंडेंजर्ड। एंडेंजर्ड जो कि ऐसी स्पीशीज जो बिल्कुल अपने लाइफ के आखिरी स्टेज जी रही होगी, बिल्कुल खतरे की घंटी उस पर मंडरा रही है, उसको बोलते हैं एंडेमिक। और एक्सटिंक्ट मतलब जो कि गुजर गई यानी विलुप्त हो गई। और एंडेमिक मतलब ऐसी स्पीशीज जो किसी एक ही एरिया में ग्रो हो जाएगी, अगर हम उसको वहाँ से दूसरे एरिया में ग्रो कराने की कोशिश कराएंगे तो वहाँ पे वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी। उसको या तो फिर हंड्रेड परसेंट वही एनवायरनमेंट मिलना चाहिए जहाँ से आपने लाया है, है ना। नेक्स्ट है आपका theory of continental drift was propounded by Wegener. देखो आपको ड्रिफ्ट पता है कि सडनली जो भी आपदा आती है उसको बोलते हैं हम ड्रिफ्ट, और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट भी इससे ही आप कोरिलेट कर सकते हैं। आप जो है वो मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं, आपको इस पर भी वीडियो मिल सकती है। The phenomena of double fertilization is, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, is a characteristics of the angiosperm, ये कोई ज़्यादा डिस्क्राइब करने की कोशिश नहीं है। आपको पता है डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, है ना, ट्रिपल फ्यूजन क्या होता है जिससे एंडोस्पर्म बनता है, वही बात है ना। और ये फीचर किसका है, ये है ओनली एंजियोस्पर्म का, यानी फ्लावरिंग प्लांट्स का। A place of collection of dried plant specimen is known as herbarium. Next है आपका Cocos nucifera belong to the family of, ये है आपका कोकस न्यूसीफेरा किस फैमिली से बिलोंग करता है, आपने सुना होगा वो क्या बोलते हैं कोकोनट, कोकोनट सुना होगा, कोकोनट का साइंटिफिक नेम है कोकस न्यूसीफेरा और ये बिलोंग करता है ऑप्शन ए, है ना, एरासे की फैमिली से। देखो आपका ये भी हर्बेरियम से क्वेश्चन आया हुआ है। The newly collection specimen which is used as a substitute, है ना, जब original type of material lost हो जाए या मिसिंग हो जाए और हम न्यू स्पेसिमन को यूज करते हैं एज ए सब्सटीट्यूट, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं neo type. Neo means new, type means specimen. The exine of pollen grain comprises क्या, स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है पोलन ग्रेन की outer layer, that is exine. किससे, स्पोरोपोलेनिन, यानी option D is the correct. Binomial with identical genus name और स्पेसिफिक एपिथेट, ये आपका उससे क्या बोलते हैं बाइनोमियल क्लासिफिकेशन से या टेक्सोनॉमी से क्वेश्चन पूछे गए आपके चार से पाँच क्वेश्चन, और मैंने ऑफलाइन में यही क्वेश्चन, आप बिलीव नहीं करोगे जितने यहाँ पे पूछे गए हैं यही क्वेश्चन मैंने दो से तीन बार उनको जो है वो मॉक टेस्ट में दे दिए थे सॉल्व करने के लिए, और उन्होंने बिल्कुल सेम ऑप्शन के साथ सॉल्व कर दिए होंगे। तो ये बोल रहा है कि जिसका जीनस और स्पीशीज सेम हो, ये ओनली एनिमल के केस में पॉसिबल होता है। जैसे अगर आपने सुना होगा रेट का नाम क्या होता है, रेट का जो साइंटिफिक नेम है वो है रेटस रेटस, यानी जीनस और स्पीशीज एपिथेट कैसा है, बिल्कुल आइडेंटिकल है, उसको हम क्या बोलते हैं, टोटोनिम बोलते हैं, है ना।
नेक्स्ट है आपका study of application, uh, statistical methodology to analyse the biological variation. देखो ये यहाँ पे वेरिएशन या एनालाइज करने की बात कर रहे हैं, लिटिल बिट ये न्यूमेरिकल से रिलेटेड है, है ना। Correlation and regression in the biological measurement is called as a numerical taxonomy. मैंने ये क्वेश्चन भी बहुत बार पढ़ाया हुआ है अपने स्टूडेंट्स को। The temperate grassland of South America are known as pampas. ये थोड़ा मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन था, जिसने इकोलॉजी डिटेल में पढ़ी होगी उसने ये क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, क्योंकि पेम्पास और स्टेपिस के बीच बहुत कन्फ्यूजन होती है। Nitrosomonas convert ammonia into nitrate, मेरे चैनल पे बहुत वीडियो मिल जाएगी आपको इससे related. Immediately beneath the promeristem there is a zone of determination, नहीं, इसका ऑप्शन है आपका प्रोकैम्बियल स्टैंड। सैंतीस का B. Tunica corpus organisation is not found in the किसमें, saccharum officinarum, option A is the right. Process of entrance of the pollen tube through the micropyle is known as, देखो अगर किसने ये भी गलत किया होगा तो फिर क्या ही बताऊं मैं, उसको बोलते हैं हम पोरोगैमी। जहाँ से पोलन ट्यूब की एंट्री होती है ना माइक्रोपाइलर एंड से, तो उसको बोलते हैं हम, प्रोसेस को बोलते हैं हम porogamy. Sap wood is otherwise called albu, uh, alburnum, option B is the correct. Fibres associated with the phloem are known as bast fibres. शायद आपके यहाँ पे क्लियर विजिबल नहीं हो पा रहा होगा, मैं इसको जूम करता हूँ। The place of attachment of the stalk with the main body of ovule is called a hilum, बहुत बार बताया हुआ है मैंने, बहुत बार। The development of embryo in Capsella bursa pastoris is crucifer type, सही है, है ना। देन आपका Portulaca shows fruit dehiscence of transverse type, absolutely right. The effect of pollen on the pericarp lying outside the embryo sac is known as, क्या बोलते हैं उसको हम जेनिया बोलते हैं, उसको हम मेटाजेनिया बोलते हैं। Option B is the right answer. Jeffrey reported cleavage polyembryony in, option A is the, uh, correct, Erythronium americanum. In the gymnosperm the endosperm is haploid, option A is the correct. Uh, when pollination takes place between the flowers borne on two different plants, the process is known as a geitonogamy. Development of gametophyte from a cell of the sporophyte without intervention of spore, question थोड़ा रिपीट हो गया है और ऐसा नहीं है, टोटली रिपीटेड क्वेश्चन है स्टूडेंट ये, इसका है apospory. Histogen theory was introduced by the Einstein.
देखो मैं अब थोड़ा आपको जो है वो जल्दी बताने की कोशिश करूँगा क्योंकि वीडियो लंबी चली जाएगी। सो अगर आपको कोई डाउट रहता है तो मुझे आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे जो है वो मैसेज कर सकते हैं, कभी भी मैं आपको रिप्लाई करूँगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9805032252। अगर आपने क्वेश्चन को डिटेल में समझना हो तो मुझे आप क्वेश्चन जो है मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपको बाय कंसेप्ट जो है वो क्वेश्चन समझा दूंगा। Bulliform cells are found in किसमें? मेज में। Multilayer epidermis occurs in the cnerum leaves में, सही है, option B is the correct, है ना। Eremurus is an example of helobial endosperm, absolutely right. Pollination takes place through the agency of insect, very simple question, बच्चों वाला क्वेश्चन है। And entomophily, option C is the right. Closure of stomata in normal plants can be induced by the abscisic acid, यानी option B is the right है, ए बी ए। मैग्नीशियम क्यों होता है आपके आ, मतलब इम्पोर्टेंट कंपोनेंट किसका है? देखो हम खेतों में भी मैग्नीशियम डालते हैं, क्यों डालते हैं? ताकि हमारे जो खेतों में प्लांट्स है उनके पौधों में क्लोरोफिल का अमाउंट बढ़ जाए। अगर क्लोरोफिल का अमाउंट बढ़ेगा तो अल्टीमेटली फोटोसिंथेटिक रेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा और ग्लूकोज बहुत सारा बनेगा और पौधे की ग्रोथ हो जाएगी। Bronzing of the leaf caused by deficiency of, bronzing means brown type जो है वो धब्बे आते हैं लीव्स में, वो होता है क्लोरीन की डेफिशिएंसी के वजह से। Transfer of sugar from mesophyll cell to sieve tube element, मैंने डायरेक्ट बताया हुआ अपने चैनल पे वीडियो बनाई है इस पर मैंने फोटोसिंथेट ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म में यानी फ्लोएम लोडिंग में, तो इसका आंसर है आपका ए फ्लोएम लोडिंग। इसमें आपने फ्लोएम लोडिंग और ट्रांसलोकेशन ऑफ फोटोसिंथेट में कंफ्यूज नहीं होना है, इसका जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, वो phloem loading. Photosynthates are translocated from source to sink, source मतलब जहाँ पे बनता है, लाइक लीफ से अदर पार्ट्स ऑफ प्लांट के लिए ट्रांसफर करना फोटोसिंथेट को किस फॉर्म में किया जाता है, वो करते हैं हम हमेशा सुक्रोज के फॉर्म में। क्यों? क्योंकि सुक्रोज जो है वो नॉन रिएक्टिव है, अगर ग्लूकोज के फॉर्म में उसको ट्रांसफ़र करते हैं तो ग्लूकोज जो है वो हाईली रिएक्टिव है, वो हर किसी के साथ जो है रिएक्शन कर देगा और डैमेज हो जाएगा। फोटो रेस्पिरेशन यानी C two cycle is inhibited by the C M U and D C M U, direct question है। मैंने पहले ही मैं बता दूं फोटोसिंथेसिस से भी जो मैंने पढ़ाया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल में, उससे भी यहाँ पे जो है वो पाँच से छः वीडियो या पाँच से छः क्वेश्चन आ गए हैं डायरेक्ट क्वेश्चन, सो आपने वो भी देख लेना है ना। Then the which of the following lack phytol chain, phytol chain किसके पास नहीं होती है? क्लोरोफिल सी के पास। The substrate for ribulose bisphosphate carboxylase oxygenase is R U B P. ये जो है सी थ्री साइकिल और सी टू साइकिल के लिए एज ए सबस्ट्रेट की तरह काम करता है कौन? राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट यानी option C.
वाटर की फोटोलाइसिस ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस, उसके लिए क्या ज़रूरी है? उसके लिए ज़रूरी है भाई मैग्नीज, क्लोरीन, और अगर आपसे ऑप्शन में दिया होता कैल्शियम तो ये भी सही हो जाता, मैग्नीज, क्लोर, क्लोराइड और calcium. Value of R Q is more than one when respiratory substrate are, R Q मतलब रेस्पिरेटरी कोएटेंट। जब रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट जो है ऑर्गेनिक एसिड होगा तो आर क्यू की वैल्यू जो है एक से ज़्यादा होती है। Which of the following is not a component of mitochondrial E T C का इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का मैंने डिटेल में जो है अपने चैनल पे वीडियो बना दी है। तो इसमें जो है साइटोक्रोम बी सिक्स नहीं है कंपोनेंट, यूबीक्यूनियन है जो हाइड्रोफोबिक होता है, साइटोक्रोम सी है, साइटोक्रोम ए और ए थ्री भी है। Net gain of ATP molecule in complete aerobic पूछा हुआ है, माइंड द लैंग्वेज एरोबिक कितना होता है? थर्टी सिक्स एटीपी मॉलिक्यूल। आपको पता है इन केस ऑफ एरोबिक, मैं इसको थोड़ा डिटेल में बताने की कोशिश करता हूँ आपको। जब हम किसी फूड को इनटेक करेंगे तो वो ग्लूकोज में टूटता है और वो ग्लूकोज जो है वो आ, हमारे जो है वो स्टमक से इंटेस्टाइन में जाता है, इंटेस्टाइन से वो एब्जॉर्ब हो जाता है और अल्टीमेटली एक सेल में पहुंचता है। फिर सेल में ग्लाइकोलिसिस होती है और ग्लूकोज जो है वो दो मॉलिक्यूल ऑफ पायरुवेट में टूट जाता है। फिर वो जो दो मॉलिक्यूल ऑफ पायरुवेट है उसका फेट डिफाइन करता है कि मैंने अगर तो उसको ऑक्सीजन मिल जाए तो वो एरोबिक में जाता है, अगर नहीं मिले तो वो एनारोबिक में जाता है। तो भी पहले कन्वर्ट होता है एसिटाइल कोएंजाइम में, फिर जाएगा टीसीए साइकिल में, फिर जाएगा अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में। फिर जो इसमें F A D H N A D S produce जो है वो टूटेंगे और ultimately thirty six A T P बनाता है एक ग्लूकोज को तोड़ने के बाद। Protein part of an enzyme is known as a holo enzyme, नहीं गलत, इसका है प्रोस्थेटिक ग्रुप गलत, सी एपो एंजाइम। आपको पता है कि एंजाइम जो ट्रू एंजाइम है यानी होलो एंजाइम है वो किससे बनी होती है? वो बनी होती है एपो एंजाइम जो कि एंजाइमेटिक पार्ट है और नॉन एंजाइमेटिक पार्ट यानी को फैक्टर से, चाहे वो प्रोस्थेटिक ग्रुप हो चाहे वो को फैक्टर हो, है ना। सो इसका ऑप्शन है सी सही। Enzyme act by the lowering the activation energy. Actual में क्या होता है, हमारे बॉडी में जितनी भी रिएक्शन है वो <clears throat> चल रही होती है, बट एंजाइम के थ्रू क्या होता है वो एक्टिवेशन एनर्जी को कम करता है और रिएक्शन को फास्ट करता है। देन है competitive inhibitor of activity of an enzyme succinate dehydrogenase is succinic acid, नहीं मेलोनिक एसिड जो है इसका कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है। Heme and globin part of hemoglobin are synthesized on host plant genome, option C. Which of the following is not an antigibberellins? कौन नहीं है बताओ? Cycocel, option B. A trace element which is cofactor of enzyme urease is nickel.
आपका सिनेमोमम वेरम यानी cinnamon belong to which of the following family, direct question था ये आपका लॉरेसी फैमिली से। इन मर्स आपका इन मेरिसराइज्ड कॉटन है ना, mercerised cotton, the cotton yarn और cloth is treated under tension of which chemical, N A O H. ये क्वेश्चन मुझे भी सर्च करना करना पड़ा था, मुझे भी इसका पता नहीं था, है ना। गोल्ड और टंगस्टन पार्टिकल, सिंपल क्वेश्चन था आरडीडी का, कोटेड विथ डीएनए किसके लिए, कब, जब माइक्रो प्रोजेक्टाइल के थ्रू, है ना। जो आपका डीएनए है वो गोल्ड और टंगस्टन के पार्टिकल के अंदर कोट किया जाता है और माइक्रो प्रोजेक्टाइल से उसे शूट कर दिया जाता है टारगेट टिश्यू में, है ना। विच फॉर्म ऑफ, यहाँ पे अब आपके जो है वो टेक्निक से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसको मैं डायरेक्ट जो है वो अगर मैं इसको समझाने लग गया तो ये टाइम कंज्यूमिंग है, सुन के मैं आपको आंसर बताऊंगा direct. Which form of chromatography allow mixture of enantiomer to be resolve, इसका जो ऑप्शन है वो है आपका सही है, वो है कायरल क्रोमेटोग्राफी यानी D. Which solvent is used for sample preparation of organic compound, कौन सा सॉल्वेंट है, वो है वाटर यानी C option. The phenomena of the mass and energy of the two particle are converted to two rays emitted at 180 degree Celsius to each other is called as what called as back to back emissions. ठीक है, a solution of a substance expressing the number of moles of the substance in 1 cubic decimeter, मैंने बताया था ये भी अपने स्टूडेंट्स को, तो इसका है आपका molarity. Excess of a stain is removed by washing stain section with glycerines, वो है आपका टेन टू फिफ्टीन परसेंट, है ना। Study of various aspect of chromosomes और उसका effect on development of characters organisms, उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, साइटोजेनेसिस। ड्यूरिंग फोटो रेस्पिरेशन यानी C two cycle, which organelle glycine is converted into serine, obviously mitochondria. आपने अगर मेरी वीडियो देखी होगी फोटोसिंथेसिस की C two C three cycle की, तो आपको ये जो है बिल्कुल क्वेश्चन एक मिठाई की तरह लग रहा होगा। Most abundant and most stable form of RNA is the rRNA, ribosomal RNA. In which stage chiasmata formed, किस में बनता है चियास्मेटा? ऑब्वियसली डिप्लोटीन में। जो ये पैकेटीन है वहाँ होती है फ्यूजन, है ना, और डिप्लोटीन में बनता है chiasmata. Which is a major protein sequence database? PIR, option B. Which alignment method is used to visually compare two sequence and detect regions of closer similarity between them? वो आपका ग्राफिक सिमिलरिटी कंपैरिजन्स या आपका डॉट प्लॉट्स, इसका है dot plots I think, yes dot plot इसका जो आंसर है।
Group of genus that include the most recent common ancestor of all its members. जहाँ आपने इतनी लाइन पढ़ दी वहीं आपको ध्यान में क्लेड आना चाहिए अगर आपने इवोल्यूशन पढ़ा होगा तो। ये क्वेश्चन मुझे सर्च करना पड़ा था क्योंकि मैं ये सिंड्रोम भूल गया था। Cry du chat, cry du chat यानी cry of cat syndrome is caused by which of the following chromosomal aberrations, वो आपका डिलीशंस के थ्रू। फॉर्मेशन ऑफ थायमिन वेरी, ये था आपका डीएनए रिपेयर से क्वेश्चन है, वेरी इजी और important question. Formation of thymine dimers in DNA due to UV is repaired by which DNA polymerase in E coli? DNA pol 2 से नहीं, DNA pol fifth, option D is the right. When anther release their pollen before the stigma of the same flower is receptive, क्या बोलते हैं उसको? हम उसको बोलते हैं प्रोटेंड्री, यानी एंथर जो पहले मैच्योर हो गया है ना, प्रो मतलब पहले, टेंड्री मीन्स एंथर्स की बात ली इन्होंने, androecium, androecium means anther. Nitrogen fixation ammonification is done by which bacteria? बताने की बात ही नहीं है आप लोगों को, है ना। Nitrosococcus, Bacillus vulgaris, option A is the right. Then आपका Withania somnifera belong to Solanaceae family. The dye used for testing the viability of seed is 235 triphenyl tetrazolium chloride, सही है। Vanda belong to which of the following family? ये बिलोंग करता है आपका ऑर्किडेसी से। Who is the father of ethnobotany in India? वो है आपका doctor S K Jain. The herbarium sheet is of high quality and heavy weight with a standard size of, herbarium का साइज मैंने पहले ही बताया था आपको जब मैंने टैक्सोनॉमी पढ़ाया था, 28 into forty two centimetre square. Cedar wood oil is obtained by steam distillation from, from the heart wood of किससे? जुनिपरस वेरिजिनिया से। Cob web disease, sorry cob web disease commonly known as mildew और soft decay is caused by the Cladobotryum dendroides. ये भी मुझे सर्च करना पड़ा था क्वेश्चन, मुझे नहीं आता था ये question. Many organisation and multinational companies exploit and patent, very simple question है ये, इसको आप अच्छे समझना। पेटेंट बायोलॉजिकल रिसोर्सेज और bio resources of other nations without proper authorizations from other countries concerned, this is called the biopiracy. Very simple question. Then last question है आपका सबसे simple question, the response of plant to day length is called as a photoperiodism. So students, ये था आपका एमएससी एंट्रेंस का एग्ज़ाम। बहुत ही इजी एग्ज़ाम था और जिन्होंने अच्छे से पढ़ा होगा तो उसमें से 100 में से जो है 85 टू 89 या नाइन्टी के अराउंड क्वेश्चन जो आराम से सॉल्व किए होंगे। स्टूडेंट्स मैं आपको कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूँ, जहाँ मैंने ऑफलाइन पढ़ाया था एक एकेडमी में, चंडीगढ़ में बंसल एकेडमी नाम है उसका एक्चुअल में, और मैंने यहाँ पे ये जो पूरे टॉपिक कराए थे तो आई गारंटीड कि मैंने वहाँ पे इन हंड्रेड क्वेश्चन में से सेवेंटी क्वेश्चन तो मॉक टेस्ट में करवा दिए थे सॉल्व, सेवेंटी क्वेश्चन, और इन हंड्रेड में से कम से कम एट्टी नाइन या नाइन्टी टू के क्वेश्चन जो है वो उसी सिलेबस से आया है जितना मैंने कवर कराया था। Only six to eight question है जो कि मतलब थोड़ा उससे इनडायरेक्टली पूछे गए होंगे, ऐसा नहीं ये भी कवर करा दिए थे। ओनली दो क्वेश्चन है जो कि आउट ऑफ सिलेबस आया जितना मैंने कवर नहीं किया था, और छः से आठ क्वेश्चन ऐसे हैं जो इनडायरेक्टली पूछे गए थे जो मैंने डायरेक्ट स्टूडेंट को नहीं बताए थे। बाकी आप मान के चलो कि एट्टी फाइव टू नाइन्टी तो मैंने कराए थे और सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव मैंने मॉक टेस्ट में कराए थे। बहुत बड़ी बात ये होती है। सो, अगर स्टूडेंट ने जो है ये एग्ज़ाम दिया होगा तो उन्होंने अच्छे से जो है ये क्रैक किया होगा। एक्चुअल में वो एम एस सी एंट्रेंस की तैयारी नहीं कर रहे थे, वो तैयारी किसी और चीज़ के लिए कर रहे थे, बट मैंने पढ़ाया जो है उसी में से इतने क्वेश्चन आए हैं। सो स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप एच पी सेट की प्रिपरेशन करना चाहते हो, एच पी सेट आपका एग्ज़ाम जो है वो आई थिंक अक्टूबर नवंबर में ये जो है हेल्ड हो जाएगा अभी 2021 में। तो अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हो, मेरे पास मैं आपको टू मंथ का क्रैश कोर्स भी देना चाह रहा हूँ और थ्री मंथ का भी, है ना। थ्री मंथ उनके लिए जिन्होंने डिटेल कंसेप्ट क्लियर करना होगा और टू मंथ उनके लिए जिनका थोड़ा कंसेप्ट क्लियर हो और जो है ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्विंग पे कंसंट्रेट करना चाह रहे होंगे। तो ये टू मंथ और थ्री मंथ का क्रैश कोर्स मैं कराऊंगा एच पी सेट के लिए। जिसने करना होगा वो प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म कर दे, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर दे। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9805032252। आप अभी मुझे मैसेज कर सकते हैं। स्पेशली एच पी सेट की मैं तैयारी आपसे कराऊंगा और ऑनलाइन तैयारी, है ना। अगर मुझे आप लोग कहीं एक जगह मिलते हो मैं ऑफलाइन तैयारी भी करा सकता हूँ, बट अभी जैसी कंडीशन चल रही है, थर्ड वेव की सिचुएशन है, तो अभी मैं आपको ऑनलाइन तैयारी कराऊंगा और ऑनलाइन भी रेगुलरली सिस्टमेटिक वे से। एक बार आप कांटेक्ट कर दीजिए मुझे, मैं आपको पूरा शेड्यूल जो आपको बता दूंगा कि किस तरीके से तैयारी कराऊंगा। और आपको मेरे डेमो लेक्चर जो है वो बहुत सारे इस मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिलेंगे, आप मेरे डेमो लेक्चर भी देख सकते हैं। अगर आपको कंटेंट way of teaching सही लगता हो तो आप मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। और प्लीज़ अपने कांटेक्ट में भी शेयर ज़रूर करिएगा ताकि वो भी सब्सक्राइब कर सके, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। So this is all about of today. Thank you.